जय हिंद फ्रेंड्स, आपका अपने YouTube channel physical education Fiza में आप सभी का स्वागत है। और आज मैं लेकर के आया हूँ एक न्यू सीरीज। वो सीरीज का नाम है खेल पुरस्कार। खेलों में जो भी पुरस्कार दिए जाते हैं, आज उससे रिलेटेड क्वेश्चन मैं आपके लिए एमसीक्यू लेकर के आया हूँ, जो एग्जाम में श्योर है आपको दो से तीन नंबर ज़रूर दिलाती है। तो स्टार्ट करते हैं आज की सीरीज। तो स्टार्ट करने से पहले फिर एक बार वही रिक्वेस्ट है आप सभी लोगों से कि वीडियो को please like, share and subscribe ज़रूर करिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाइए, जिससे आने वाली नेक्स्ट वीडियो मेरी आपको मिल सके। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, द्रोणाचार्य पुरस्कार किसको दिया जाता है? तो द्रोणाचार्य पुरस्कार दिया जाता है ये प्रशिक्षक को दिया जाता है, खेल में जो कोच होते हैं उनको दिया जाता है। ये कब से स्टार्ट हुआ? उन्नीस सौ पचासी से स्टार्ट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अर्जुन पुरस्कार दिव्यांग खिलाड़ी को प्रथम बार कब दिया गया? तो कब दिया गया था फर्स्ट टाइम में अर्जुन पुरस्कार किसी दिव्यांग खिलाड़ी को? ये दिया गया था उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किसने अर्जुन पुरस्कार तथा द्रोणाचार्य पुरस्कार दोनों प्राप्त नहीं किए? क्या पूछा है? अर्जुन और द्रोणाचार्य पुरस्कार दोनों नहीं प्राप्त किए हैं, तो किसने नहीं प्राप्त किए हैं? Option number D is right answer, Milkha Singh. बाकी सभी ने सैयद नईमुद्दीन, एम श्याम सुंदर राव और ए रमन्ना राव, ये तीनों लोग अर्जुन पुरस्कार और द्रोणाचार्य पुरस्कार प्राप्त कर चुके हैं। मिल्खा सिंह राइट आंसर है according to this question. Next question देखते हैं, बीएल गुप्ता ट्रॉफी का संबंध है, तो बीएल गुप्ता ट्रॉफी का संबंध है किससे है? ये है option number A is right answer, अंतर विश्वविद्यालय विद्यालय चैंपियनशिप से है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत कब, किस वर्ष हुई? तो अर्जुन पुरस्कार कब स्टार्ट हुआ? ये स्टार्ट हुआ है उन्नीस सौ इकसठ से स्टार्ट हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम बार किस वर्ष उनतीस अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया गया? तो कब मनाया गया फर्स्ट टाइम? ये बना मनाया गया उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी से। नेक्स्ट क्वेश्चन, एशियाई खेलों का उद्देश्य क्या है? तो एशियाई खेलों का क्या उद्देश्य है? हमेशा आगे की ओर। ओके, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ चुका है एग्जाम में ये कई बार। मैं जो भी क्वेश्चन करा रहा हूँ आपको सभी किसी न किसी एग्जाम में आए, आए हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, खेल पुरस्कारों के लिए नाम किसके द्वारा आमंत्रित किए जाते हैं? तो किसके द्वारा आमंत्रित किए जाते हैं खेल पुरस्कारों के नाम? तो ये राष्ट्रीय खेल परिसंघों व युवा मामलात व नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार किस वर्ष से प्रारंभ हुए? तो इक्कीस वर्ष से पुरस्कार हुए हैं 1992 से। पहले इसका क्या नाम था? मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार का नाम था राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार। फर्स्ट टाइम किसको दिया गया था? विश्वनाथन आनंद को दिया गया था राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम। अब उसका नाम चेंज हो गया मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार। नेक्स्ट क्वेश्चन, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी माका किसे प्रदान की जाती है? तो किसे प्रदान की जाती है? ये यूनिवर्सिटी को प्रदान की जाती है, विश्वविद्यालय को। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस दिव्यांग खिलाड़ी को अर्जुन पुरस्कार प्रथम बार दिया गया? तो किसको दिया गया फर्स्ट टाइम? ये दिया गया था अर्जुन भट्टाचार्य को फर्स्ट टाइम दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। द्रोणाचार्य पुरस्कार का प्रारंभ कब किया गया? तो फर्स्ट टाइम द्रोणाचार्य पुरस्कार कब से स्टार्ट हुआ है? ये 1985 से स्टार्ट हुआ है। Option number B is right answer. Next question देखते हैं हम लोग। द्रोणाचार्य पुरस्कार के अंतर्गत प्रशिक्षक लाइफ टाइम को कितनी पुरस्कार राशि दी जाती है? तो जो लाइफ टाइम जो कोचेज होते हैं उनको क्या पुरस्कार राशि दी जाती है? ये दी जाती है पंद्रह लाख रुपए दी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी का प्रारंभ किस वर्ष किया गया? तो किस वर्ष किया गया? ये शुरू किया गया है 1956 से उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में। ओके, ये सभी क्वेश्चन आ चुके हैं एग्जाम में। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी में विजेता विश्वविद्यालय को कितने रुपए की पुरस्कार राशि दी जाती है? तो कितनी जा, दी जाती है? फर्स्ट को ये दी जाती है, विनर को पंद्रह लाख रुपए दी जाती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। खेल के क्षेत्र में विश्व का सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार विश्व स्तर पर कौन सा है? विश्व स्तर पर कौन सा है पूछा गया है क्वेश्चन। तो विश्व स्तर पे कौन सा है? ये है ओलंपिक आर्डर पुरस्कार। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार किस विभाग द्वारा दिया जाता है? तो किस विभाग द्वारा दिया जाता है? ये दिया जाता है युवा मामलात एवं खेल विभाग के द्वारा दिया जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये प्रीवियस ईयर एग्जाम में आ चुके हैं क्वेश्चंस। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, जीवन पर्यंत उपलब्धियों के लिए दिया जाने वाला ध्यानचंद पुरस्कार कब प्रारंभ हुआ? जीवन पर्यंत उपलब्धियों के लिए दिया जाने वाला ध्यानचंद पुरस्कार, क्वेश्चन को ध्यान से देखिए आप लोग, ये कब स्टार्ट हुआ? 2002 से स्टार्ट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, के के बिरला खेल पुरस्कार कब से दिया जा रहा है? तो ये कब से दिया जा रहा है? ये दिया जा रहा है के के बिरला पुरस्कार 1991 से दिया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन फेडरेशन द्वारा दिया जाने वाला एडी चुग, एडी चुग पुरस्कार कब से दिया जा रहा है? तो ये कब से दिया जा रहा है? उन्नीस सौ अट्ठानवे से दिया जा रहा है, 1998 से दिया जा रहा है। एडी चुग पुरस्कार याद रखिएगा, इंटरनेशनल बैडमिंटन फेडरेशन को द्वारा दिया जाता है ये पुरस्कार, एडी पुरस्कार। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राइट डाउन आप लोग जरूर करिए इसको एक बार। निम्न में से किसे बैडमिंटन में अर्जुन पुरस्कार, द्रोणाचार्य पुरस्कार, पद्मश्री, पद्म भूषण और मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार प्राप्त हो चुका है? तो किसे प्राप्त हो चुका है ये सभी पुरस्कार? ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ चुका है। पुलेला गोपी चंद, ओके, इसका राइट आंसर है Pullela Gopichand. Next question, Abdul Kalam Azad trophy का सर्वप्रथम विजेता कौन सा विश्वविद्यालय है? तो सर्वप्रथम पूछा गया है, तो सर्वप्रथम कौन सा विजेता है इसका? Option number B is right answer, Punjabi विश्वविद्यालय। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, निम्न पुरस्कारों में से सबसे पहले प्रारंभ होने वाला पुरस्कार कौन सा है? तो सबसे पहले प्रारंभ होने वाला पुरस्कार कौन सा है? तो option number B is right answer, Arjun पुरस्कार। अर्जुन पुरस्कार कब से स्टार्ट हुआ है? 1961 से। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, ध्यानचंद पुरस्कार किसे दिया जाता है? तो ध्यानचंद जो पुरस्कार वो किसे दिया जाता है? ये पूर्व खिलाड़ी को दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, एथलेटिक्स में प्रथम द्रोणाचार्य पुरस्कार किसे दिया गया था? प्रथम द्रोणाचार्य पुरस्कार पूछा गया है और किसमें? एथलेटिक्स में। तो एथलेटिक्स में किसे दिया गया था? ये दिया गया था ओ एम नाम्बियार को दिया गया था, 1985 में दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, अर्जुन पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम महिला खिलाड़ी हैं। तो अर्जुन पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहला, पहली खिलाड़ी कौन सी है? एन लुम्सडेन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा पुरस्कार एक दल को दिया जाता है? तो कौन सा पुरस्कार एक दल को दिया जाता है? Option number D is right answer, Major Dhyanchand Khel Ratna पुरस्कार एक दल को दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, सिखोम मीराबाई चानू जिसे वर्ष 2018 में मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार दिया गया, किस खेल से संबंधित हैं? तो मीराबाई चानू का भी नाम एग्जाम में पूछा जा सकता है दोस्तों, तो एक बार इनका नाम जरूर आप लोग याद रखिए, सिखोम मीराबाई चानू। और ये किस गेम से थी? ये भारोत्तोलन से हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राजस्थान में महाराणा प्रताप पुरस्कार किस वर्ष से प्रारंभ किए हुआ? तो किस वर्ष से प्रारंभ हुआ है? उन्नीस सौ बयासी तिरासी से स्टार्ट हुआ है, राजस्थान में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, निम्नलिखित में से किसे उन्नीस सौ पचासी में द्रोणाचार्य पुरस्कार नहीं दिया गया? तो किसे नहीं दिया गया? ये आर डी सिंह को नहीं दिया गया है, बाकी तीनों लोगों को दिया गया है। ओ पी भारद्वाज जी को दिया गया है, बी बी भागवत जी को दिया गया है और ओ एम नाम्बियार जी को दिया गया है। इन तीनों लोगों को उन्नीस सौ पचासी में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इंपॉर्टेंट सीरीज दोस्तों, एग्जाम में आया हुए सभी क्वेश्चंस हैं, दो नंबर आपके फिक्स हैं एग्जाम में श्योर। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी किसे प्रदान की जाती है? तो किसे प्रदान की जाती है? राष्ट्रीय विश्वविद्यालय खेल विजेता को प्रदान की जाती है, विश्वविद्यालय चैंपियन को। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक खिलाड़ी को भारत सरकार द्वारा प्रदत्त सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है, तो वो कौन सा है? एक खिलाड़ी को भारत सरकार द्वारा प्रदत्त सर्वोच्च नागरिक पूछा गया है, तो अगर नागरिक, नागरिक नहीं रहता तो मेजर ध्यानचंद होता, लेकिन जब पूछा गया है सर्वोच्च नागरिक, तो सर्वोच्च नागरिक कौन सा इसका आंसर है? Bharat Ratna. Option number D is right answer. Next question देखते हैं, वर्ष 2018 के खेल पुरस्कार किस तारीख को दिए गए थे? तो किस तारीख को दिए गए थे? ये 25 सितंबर को दिए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रथम मेजर ध्यानचंद खेल रत्न किसे दिया गया? तो किसे दिया गया था फर्स्ट टाइम? ये विश्वनाथन आनंद जी को दिया गया था। विश्वनाथन आनंद, आनंद जी किस गेम से हैं? ये हैं चेस से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वर्तमान में मेजर ध्यानचंद खेल रत्न की पुरस्कार राशि कितनी है? तो पुरस्कार राशि कितनी है? ये 25 लाख रुपए है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक खिलाड़ी को प्रदत्त को प्रदान किए जाने वाला सर्वोच्च खेल पुरस्कार है। एक खिलाड़ी को पूछा गया है तो सर्वोच्च खेल पुरस्कार कौन सा है? Option number B is right answer, Major Dhyanchand Khel Ratna पुरस्कार। पहले इसका नाम क्या था? राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार में खिलाड़ी को प्रदान किया जाता है, तो क्या प्रदान किया जाता है? एक पदक प्रदान किया जाता है। Okay, next question, Major Dhyanchand Khel Ratna प्राप्त करने वाली प्रथम महिला खिलाड़ी कौन है? प्रथम महिला खिलाड़ी पूछा गया तो कौन है? कर्णम मल्लेश्वरी हैं। ये राइट आंसर। कर्णम मल्लेश्वरी किस गेम से थी? भारोत्तोलन से। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। निम्न में से किस वर्ष किसी भी खिलाड़ी को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार नहीं दिया गया? तो किस वर्ष नहीं दिया गया था? ये 2008 में नहीं दिया गया था। बाकी सभी वर्ष किसी न किसी खिलाड़ी को दिया गया है जो ऑप्शन में दिया गया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से राजस्थान के किस खिलाड़ी को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न से सम्मानित किया गया है? राजस्थान के पूछा गया है क्वेश्चन में, तो किसको दिया गया है? देवेंद्र झाझरिया को, पैरालंपिक गेम में, गेम से। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत के किस खेल मंत्री को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न से सम्मानित किया जा चुका है? भारत के किस खेल मंत्री को पूछा गया है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न से सम्मानित किया जा, जा चुका है? ये है राज्यवर्धन सिंह राठौर जी को, जो किस गेम से थे? ये शूटिंग से। ओके, 2004 ओलंपिक में इन्होंने पदक जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी कितने वर्षों के खेल प्रदर्शन के आधार पर दी जाती है? तो कितने वर्षों के खेल प्रदर्शन के आधार पर दी जाती है? एक वर्ष। एक साल में जो भी टॉप पे रहेगा उसको दिया जाएगा Maulana Abul Kalam Azad trophy. Okay, next question देखते हैं। निम्न में से माका ट्रॉफी के लिए कौन सी प्रतियोगिता के अंक नहीं दिए जाते? कौन सी प्रतियोगिता के अंक नहीं दिए जाते हैं? तो ये दिए चैलेंज प्रतियोगिता के अंक नहीं दिए जाते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। माका ट्रॉफी में कौन सी राष्ट्रीय प्रतियोगिता में अंक प्रदान किए जाते हैं? कौन सी राष्ट्रीय प्रतियोगिता में अंक प्रदान किए जाते हैं? तो उपरोक्त सभी राष्ट्रीय विश्वविद्यालय खेल के और खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी के और अंतर क्षेत्रीय विश्वविद्यालय के, तीनों के अंक प्रदान किए जाते हैं मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन से पुरस्कार को चल पुरस्कार के रूप में दिया जाता है? चल पुरस्कार के रूप में दिया जाता है। दोस्तों क्वेश्चन नया है, तो ये है किसके रूप में दिया जाता है? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी को चल पुरस्कार के रूप में दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, माका ट्रॉफी का उद्देश्य निम्न में से है। तो जो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी है उसका निम्न में से क्या उद्देश्य है? तो according to this question option number D is right answer, उपरोक्त सभी। तो एक एक करके हम लोग देख लेते हैं। विश्वविद्यालयों में खेलों एवं शारीरिक दक्षता को अनिवार्य करना इसके लिए दिया जाता है। और फिर सेकंड, नशा मुक्त खेल संस्कृति का विकास करना इसके लिए भी दिया जाता है। और खेलों में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले विश्वविद्यालय का सम्मान करना, इन तीनों के लिए दिया जाता है। मौलाना अबुल कलाम ट्रॉफी का एक क्या है उद्देश्य है, पर्पज है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। माका ट्रॉफी में द्वितीय स्थान पर रहने वाले विश्वविद्यालयों को कितनी पुरस्कार राशि दी जाती है? तो कितनी दी जाती है ये? साढ़े सात लाख रुपए दी जाती है। और फर्स्ट, फर्स्ट को कितनी दी जाती है? पंद्रह लाख रुपए दी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। माका ट्रॉफी में तीसरे स्थान पर रहने वाले विश्वविद्यालय को कितनी पुरस्कार राशि दी जाती है? तो कितनी पुरस्कार राशि दी जाती है? साढ़े चार लाख रुपए दी जाती है, फोर पॉइंट फाइव जीरो लाख रुपए दी जाती है। ओके, गेम से रिलेटेड सभी जितने अवार्ड हैं सभी इसमें इंक्लूड किया गया है। तो वीडियो को एक बार लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिए आप लोग। और श्योर है कि आपको एग्जाम में दो से तीन क्वेश्चन तो आपको देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे दोस्तों। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सीरीज है आप सभी के लिए। राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों के लिए किस संस्था द्वारा चयन प्रक्रिया संचालित की जाती है? तो किस संस्था द्वारा चयन प्रक्रिया संचालित की जाती है? ये युवा मामलात एवं खेल मंत्रालय के द्वारा संचालित की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विश्वविद्यालय प्रतियोगिता में कम से कम कितने विश्वविद्यालयों के भाग लेने पर माका ट्रॉफी के लिए अंक दिए जाते हैं? कितने विश्वविद्यालयों के भाग लेने पर माका ट्रॉफी के लिए अंक दिए जाते हैं? तो कितने? कम से कम सोलह विश्वविद्यालय होने चाहिए, सोलह टीम होनी चाहिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विश्वविद्यालय प्रतियोगिता में व्यक्तिगत स्पर्धा में न्यूनतम, व्यक्तिगत स्पर्धा में न्यूनतम कितने खिलाड़ियों को भाग लेने पर विश्वविद्यालय को माका ट्रॉफी के अंक दिए जाते हैं? तो कितने? कम से कम बीस। व्यक्तिगत स्पर्धा में न्यूनतम कितने खिलाड़ी के भाग लेने पर विश्वविद्यालय को माका ट्रॉफी के अंक दिए जाते हैं? तो बीस खिलाड़ी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सीरीज है, आप सभी के सामने कुछ न्यू क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। नेशनल यूनिवर्सिटी गेम्स तथा खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स में विजेता को कितने अंक माका ट्रॉफी के लिए दिए जाते हैं? तो कितने अंक दिए जाते हैं? ये साठ अंक। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। माका ट्रॉफी के लिए किसी विश्वविद्यालय खिलाड़ी के ओलंपिक में विजेता के तौर पर कितने अंक दिए जाते हैं? तो विजेता जो होता है उसके लिए कितने अंक दिए जाते हैं? छह सौ अंक दिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, माका ट्रॉफी में विश्वविद्यालय खेल में किसी खिलाड़ी के पिछले कितने वर्षों का प्रदर्शन देखा जाता है? तो पिछले कितने वर्षों का प्रदर्शन देखा जाता है? ये दो वर्षों का प्रदर्शन देखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विश्वविद्यालय विश्व विश्वविद्यालय खेल, क्वेश्चन थोड़ा सा रॉन्ग दे दिया है। विश्वविद्यालय खेल में विजेता खिलाड़ी को माका ट्रॉफी में कितने अंक दिए जाते हैं? तो कितने दिए अंक दिए जाते हैं? 200 अंक दिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंटर जोनल विश्वविद्यालय खेल में विजेता को कितने अंक दिए जाते हैं? इंटर जोनल पूछा गया है, जैसे चार जोन होते हैं ना, तो उसमें जो इंटर जोनल पूछा गया तो कितने अंक दिए जाते हैं उसके लिए? पंद्रह अंक दिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार के लिए खिलाड़ी के पिछले कितने वर्ष का खेल प्रदर्शन देखा जाता है? तो कितने वर्षों का खेल प्रदर्शन देखा जाता है? चार वर्षों का प्रदर्शन देखा जाता है। और अर्जुन अवार्ड में भी चार वर्षों का देखा जाता है प्रदर्शन। ओके, माका ट्रॉफी के विजेता के तौर पर राष्ट्रपति से पुरस्कार कौन प्राप्त करता है? तो कौन प्राप्त करता है? वो शारीरिक शिक्षा जो निदेशक होता है वो प्राप्त करता है। माका ट्रॉफी विजेता के तौर पर राष्ट्रपति से कौन रिसीव करता है? वो शारीरिक शिक्षा जो निदेशक होता है वो रिसीव करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। <clears throat> मेजर ध्यानचंद खेल रत्न के लिए प्रत्येक खेल से कितने आवेदन प्राप्त किए जाते हैं? तो कितने आवेदन प्राप्त किए किए जाते हैं इंडिविजुअल एवरी गेम से? तो वो दो आवेदन प्राप्त किए जाते हैं, दो प्रविष्टियां। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न के लिए यदि कोई खेल संघ निलंबित है तो आवेदन किसके माध्यम से किया जाएगा? तो अगर कोई खेल संघ क्या बोलते हैं निलंबित है तो किसके माध्यम से आवेदन किया जाएगा? तो किया जाएगा खेल भारतीय खेल प्राधिकर प्राधिकरण के माध्यम से किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार के लिए भारत सरकार द्वारा कितने खिलाड़ियों का नॉमिनेशन किया जा सकता है? तो कितने खिलाड़ियों का नॉमिनेशन किया जा सकता है? तो मैक्सिमम दो खिलाड़ियों का नॉमिनेशन किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न के आवेदन की जांच प्रारंभ में किसके द्वारा की जाती है? तो किसके द्वारा की जाती है? कार्यकारी निदेशक टीम के द्वारा की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार के लिए कौन सी स्पर्धा में खिलाड़ी का प्रदर्शन देखा जाता है? तो कौन सी स्पर्धा में? Option number D is right answer, Olympic में भी देखा जाता है और विश्व चैंपियनशिप में भी देखा जाता है और राष्ट्रमंडल एवं एशियन गेम्स में भी देखा जाता है, सभी में देखा जाता है। ओके, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आ सकता है एग्जाम में, श्योर है। निम्न में से किस खेल में खिलाड़ी का व्यक्तिगत प्रदर्शन मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार के लिए देखा जाता है? तो किसके लिए देखा जाता है व्यक्तिगत प्रदर्शन? तो ये क्रिकेट में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार की चयन समिति पुरस्कार के लिए अंतिम रूप से किसे ना, नाम का अनुमोदन करती है? किसके लिए अनुमोदन करती है? Option number C C is right answer, युवा मामलात एवं खेल मंत्रालय के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। <clears throat> मेजर ध्यानचंद खेल रत्न प्राप्त करने वाले सबसे युवा खिलाड़ी कौन है? तो सबसे युवा खिलाड़ी कौन है? वो अभिनव बिंद्रा हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार के लिए चयन समिति में कितने सदस्य होते हैं? तो चयन समिति में कितने सदस्य होते हैं? वो बारह सदस्य होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। किसी खिलाड़ी द्वारा ओलंपिक खेलों में स्वर्ण पदक जीतने पर उसे मेजर ध्यानचंद खेल रत्न में कितने अंक दिए जाएंगे? तो कितने अंक दिए जाएंगे? टोटल अस्सी अंक दिए जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। <clears throat> निम्न में से किस खिलाड़ी को दो खेलों में प्रदर्शन के आधार पर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न प्रदान किया गया है? तो किसे दिया गया है? ये पंकज आडवाणी को दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न प्राप्त करने वाला पहला पैरा एथलीट कौन है? तो पहला पैरा एथलीट कौन है? वो है देवेंद्र झाझरिया हैं। तो दोस्तों ये खेल पुरस्कार का फर्स्ट पार्ट था, वीडियो ज़्यादा बड़ी ना हो इसलिए अभी आपको मैं सेकंड पार्ट में जल्दी उसको अपलोड करूंगा। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी एक बार ज़रूर लाइक कमेंट शेयर करके ज़रूर मुझे बताइए, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलता रहे मैं और आपके लिए एक न्यू सीरीज लेकर के आऊँ जब भी आप मोबाइल खोलो नेक्स्ट कुछ नया मिले आपको। ओके, तो दोस्तों thanks for watching everyone, bye bye.